देखिए देखिए ये है सनातनी, ये है पकड़ा गया, जा रहा है।
कैसे हैं दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को दिखाने के लिए लाया हूं, आप लोग गौर से देखिए। ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को Yati Narsinghanand जैसे बाबाओं की असलियत पता चल जाएगी, क्योंकि Yati Narsinghanand जैसे बाबा लोग बार-बार ये कहते हैं कि जो मुसलमान हैं, जो मदरसे वाले हैं, वही लोग गलत काम करते हैं। इसीलिए आप लोगों को ये वीडियो दिखाऊंगा। ये वीडियो देखिए, गौर से देखिए, किसी मदरसे से पढ़कर नहीं निकले हैं ये बाबा, और ना ही मुसलमान है, ना ही मौलाना है, ना ही दाढ़ी टोपी वाले हैं। लेकिन इसने क्या जो काम किया है वो आप लोगों को बताऊंगा, सुनकर आपका दिमाग चकरा जाएगा। क्या काम किया है इस बंदे ने, इस बाबा ने, आपकी स्क्रीन पर देखिए। देखिए ये वीडियो प्रदेश की वीडियो है। पंद्रह साल की एक अनाथ बच्ची थी जो रोज़गार के लिए भटक रही थी। गौशाला चली गई, वहाँ पर गाय चराने, गाय की सेवा करने, गोबर वगैरह साफ करने। लेकिन, लेकिन एक स्वामी, जिस स्वामी का नाम है पूर्णानंद, इसने क्या किया, दो साल तक आश्रम में, अपने आश्रम में ले गया और आश्रम के अंदर दो साल तक बंधक बनाकर बच्ची के साथ गलत काम करता रहा। किस तरह से बंधक बनाया था इस बुढ़े ने, आप देखिए। और इस बाबा की उम्र चौंसठ साल थी। आप हैरान हो जाएंगे। देखिए, पीड़ित बच्ची ने बताया कि उसको जंजीरों से बांध कर रखा था, खाने के लिए सिर्फ चावल और पानी दिया करता था और शौच के लिए एक बाल्टी वहां पर रख दिया था। दो साल तक वैसा ही ये बाबा करता रहा, बांध कर रखता रहा और गलत काम करता रहा। अब जाकर ये बाबा पकड़ा गया है। आप देख सकते हैं, कोई दाढ़ी टोपी वाले नहीं हैं और ना ही मदरसे से पढ़कर निकले हैं। लेकिन Yati Narsinghanand बार बार ये कहता है कि जो गलत काम होता है वो मुसलमान ही करता है, मदरसे वाले करता है। तो Yati Narsinghanand से सवाल है कि ये कौन है, कौन है जो आश्रम के अंदर एक अनाथ बच्ची को दो साल तक जंजीरों से जकड़ कर रखा सिर्फ गलत काम करने के लिए? क्या ये कोई मौलाना है? क्या किसी मदरसे से पढ़कर निकले हैं? और इसी तरह कई बाबा लोग, तस्वीर में सभी तस्वीरें नहीं दिखा सकता हूं, आप देख सकते हैं, कई बाबा लोग पकड़े जा रहे हैं गलत काम करने की वजह से। लेकिन Yati Narsinghanand सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाता है। मेरा ये मानना है, अगर मुसलमान गलत करता है तब भी आवाज़ उठानी चाहिए।
गैर मुस्लिम गलत करता है तब भी आवाज़ उठानी चाहिए, ये इंसाफ की बात होती है। लेकिन Yati Narsinghanand सिर्फ मुसलमानों के पीछे हाथ धोकर पड़ा हुआ है। तो इसको लेकर, Yati Narsinghanand को लेकर, इस बाबा को लेकर, पूरी वीडियो पूरी रिपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट में बताइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। फिर मैं मिलूंगा किसी दूसरी वीडियो के साथ।